I welcome all of you on my YouTube channel. आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं NDA 2 2021 का जो एग्ज़ाम हुआ था फोर्टीन ऑफ नवंबर को, उसके रिजल्ट को लेकर मैं आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। इस वीडियो के माध्यम से आपको क्या-क्या जानकारी मिलेगी, तो इस वीडियो के माध्यम से आपको ये पता चलेगा कि जो NDA का जो एग्ज़ाम हुआ था टू 2021 ऑन नवंबर 14 में, तो इसका result kab aayega, कितने स्टूडेंट का रिजल्ट आएगा, गर्ल्स में कितने स्टूडेंट का रिजल्ट आएगा, बॉयज़ में कितने स्टूडेंट का रिजल्ट आएगा, SSB में कितने स्टूडेंट सेलेक्ट होंगे और SSB में कॉल लेटर किनको किनको आएगा, TOTAL SEATS कितनी है NDA में, बॉयज़ के लिए सीट कितनी है, गर्ल्स के लिए सीट कितनी है, तो बॉयज़ और गर्ल्स का सीट सेपरेट सेपरेट है या एक ही है। तो इन सारे तमाम डाउट को मैं आज की इस वीडियो में लेने वाला हूं। इसीलिए अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बाय the way, मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूं कि जो NDA 2 2021 का जो एग्जाम हुआ था, इसको रिजल्ट को लेकर मैं ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूं। आप इस चैनल के प्लेलिस्ट पर जाकर वहां से आप देख सकते हैं। वहां पे मैंने previous year result, previous year cut off को एनालाइज करके बताया हूं, तो आप वहां से जाके देख सकते हैं। So without wasting any time let's start. अगर आपका NDA 2 2021 का एग्ज़ाम अच्छा नहीं गया हो और आप NDA 1 2022 की तैयारी अच्छे से करना चाहते हैं, या आप फ्रेशर हैं, आप NDA के एग्ज़ाम में इंटरेस्टेड हैं, आप डिफेंस में ज्वाइन करना चाहते हैं, तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको NDA से रिलेटेड अपडेट्स, NDA से related study material, preparation, everything free of cost आपको यहाँ पे दिया जाएगा। अगर मैं आपको आपकी जानकारी के लिए बता दूं तो सिंपली आप क्या करें, आप हमारे इस चैनल के प्लेलिस्ट पे आएँ। जैसे ही आप इस चैनल के प्लेलिस्ट पे आए आइएगा तो आपको सबसे पहले कई सारे प्लेलिस्ट आपके स्क्रीन के ऊपर अपीयर होंगे। उस प्लेलिस्ट में से आपको सबसे पहले ये current Affairs का जो प्लेलिस्ट है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट है, क्योंकि अगर हम बात करें इस current Affairs के प्लेलिस्ट के बारे में, जैसे ही आप इसे खोलेंगे तो इसमें लगभग मैंने सेवन पार्ट्स में कंप्लीट current Affairs कवर करा दिया था। जो NDA 2 और CDS 2 का जो एग्ज़ाम हुआ था, CDS और NDA 2 2021 का जो एग्ज़ाम हुआ था, इसमें मैंने कंप्लीट current Affairs कवर कराए थे और जो क्वेश्चंस जो एग्ज़ाम में आए थे वो इसी वीडियो के क्वेश्चन से आए थे। इसीलिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आगे आने वाले मैं कोई भी वीडियो अगर current Affairs को लेकर, मैथमेटिक्स को लेकर, जीएस को लेकर या इंग्लिश को लेकर अगर मैं कोई वीडियो बनाता हूं तो आपके पास वो वीडियो सबसे पहले पहुंचे। और मैं already previous ten, ten to fourteen years को क्वेश्चन पेपर ऑलरेडी मैं एनालाइज कर लिया हूं। मैं वीडियोस उन्हीं टॉपिक पे बनाऊंगा जो टॉपिक मोस्ट ऑफनली आस्क्ड है। From the topics questions are oftenly asked in the NDA examination, those topics alone I'll make videos. So stay tuned in this channel, subscribe the channel, like the videos, because it is going to be very much helpful for your, your NDA preparation. अगर हम बात करें NDA एस्पिरेंट्स के मैथ्स के चैप्टर को लेकर, तो NDA एस्पिरेंट्स के लिए मैथ में matrices and determinants, statistics, complex, maxima and minima, binomial theorem, limits, differentiation, conic, trigonometry, quadratic, sequence and series, relation and function, permutation and combination, integration, इतने सारे चैप्टर्स और कई अलग चैप्टर्स भी आपके NDA एग्जाम्स में आ, आते हैं। लेकिन इन सारे चैप्टर्स से वेटेज काफ़ी ज़्यादा रहता है। तो इन सारे चैप्टर्स में कैंडिडेट्स को, एस्पिरेंट्स के मन में डाउट रहता है कि वो अच्छे से प्रिपरेशन नहीं कर पाएंगे। इस, इसीलिए आप जितने सारे प्लेलिस्ट में वीडियोस अवेलेबल हैं उन सारे वीडियोस को वॉच करें, क्योंकि अगर आपके सामने मैं एक प्लेलिस्ट आपके सामने ओपन कर, करके दिखाता हूँ, इस पे लगभग सिक्स वीडियोस अवेलेबल हैं और ईच वीडियोस में मैंने शॉर्टकट्स बताए हैं, शॉर्ट ट्रिक बताए हैं कि आप कैसे एक क्वेश्चन को जस्ट दो से तीन सेकेंड में ही सोल्व कर पाएंगे। दो से तीन सेकेंड में ही आप क्वेश्चन को देखते ही उस पर उसको फोड़ देंगे और आप, आप उसका आंसर निकाल पाएंगे। तो इतने सारे वीडियो जब आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहे हैं तो आपको अपॉर्चुनिटी मैक्सिमम उठाना है और आपके जो फ्रेंड्स हैं, कलीग्स हैं जो डिफेंस एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके पास शेयर करना है। तो जैसे कि हम इस वाले प्लेलिस्ट के बारे में बात करें तो यहाँ पे इस टाइप के अगर क्वेश्चंस आते हैं तो आप इसको थ्री सेकंड में ही फोड़ देंगे। इस टाइप के मैक्सिमा और मिनिमा के क्वेश्चन लगभग एवरी NDA एग्जाम में टू क्वेश्चन तो आते ही आते हैं। उस टाइप के क्वेश्चंस को आप जस्ट दो सेकेंड में ही देंगे फोड़ को, आंसर को, ऑप्शन को देखते ही आप उसका आंसर निकाल पाएंगे। सिमिलरली अगर हम बात करते हैं टेन और कॉट को लेकर क्वेश्चंस बार बार एग्जाम में रिपीट होते हैं। Angle between minute and hour भी एग्जाम में आते हैं, ट्रायंगल रूल से क्वेश्चन आते हैं। सिमिलरली अगर हम बात करें चैप्टर कैलकुलस को लेकर, तो कैलकुलस एक ऐसा चैप्टर है जिससे मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट्स, बहुत सारे कैंडिडेट्स के मन में एक डर का माहौल पैदा हो जाता है। लेकिन अगर आप इस प्लेलिस्ट के जितने सारे वीडियोस हैं उसको अगर आप देख लेंगे तो आपका सारा डर खत्म हो, हो जाएगा और आपको कैलकुलस चैप्टर से लगाव होना ज़्यादा बढ़ जाएगा। जैसे कि इसमें मैंने डेफिनेट इंटीग्रेशन को जस्ट थ्री सेकेंड में ही एक ऐसा ट्रिक बताया है जिससे कि आप थ्री सेकेंड में ही आंसर निकाल पाएंगे। सिमिलरली अगर हम बात करें डेफिनेट इंटीग्रेशन, दो सेकेंड में आंसर आप निकाल पाएंगे इस टाइप के क्वेश्चंस के। सिमिलरली अगर हम बात करें इंटीग्रेशन को ट्रिक्स को लेकर तो अगेन यहाँ पे आप फाइव सेकेंड में फोड़ देंगे इस टाइप के क्वेश्चन जो इस वीडियो में अवेलेबल है। सिमिलरली अगर, अगर हम बात करें पार्शियल फ्रैक्शन, जो कि अगर आप नॉर्मल मेथड से सॉल्व करेंगे तो आपको मिनिमम फाइव टू सिक्स मिनट्स लगेगा, लेकिन अगर आप इस वीडियो के मेथड से सॉल्व करेंगे तो आपको टेन मिनट टेन सेकेंड से ज़्यादा नहीं लगने वाला है। सिमिलरली अगर आप सॉल्व करेंगे to find the area under curve, area under curve एक ऐसा टॉपिक है जो कि application of integral complete cover कराया गया है बस ये दस मिनट का वीडियो में। आपके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसे मिस ना करें। सिमिलरली अगर हम बात करें कोई और प्लेलिस्ट के बारे में, यहाँ पे GAT को लेकर मैंने प्लेलिस्ट तैयार किया है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जिससे GAT में क्वेश्चन एवरी ईयर आते हैं। आप इन सारे वीडियोस को ज़रूर वॉच करें क्योंकि इन सारे वीडियोस का लाभ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। आप इसे यूज करना ना भूलें। अब हम बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर। हमारा टॉपिक था NDA के रिजल्ट को लेकर। अगर हम बात करें NDA का रिजल्ट को लेकर तो मैं इसके बारे में अंत में आपको जानकारी दूंगा कितने STUDENTS पास होंगे। एवरी NDA एग्जाम्स में जो UPSC result डिक्लेयर करती है वो सेवन टू एट के सेवन टू एट के STUDENTS NDA written exam में पास होते हैं। जब हम बात करें NDA 1 2021 के रिजल्ट के बारे में तो उसमें 7034 कैंडिडेट्स का NDA written exam में सिलेक्शन हुआ था। उसके बाद आउट ऑफ 7034 में से लगभग 500 कैंडिडेट्स SSB में पास हुए थे और इन फाइव में से 400 का सिलेक्शन होगा, 400 का सिलेक्शन होगा। मतलब ये 400 जो सीट्स हैं जो NDA में अवेलेबल हैं। एक बार मैं आपको फिर से याद करा दे रहा हूँ कि जो 7034 लोग NDA के एग्जाम में सेलेक्ट हुए थे, उसके बाद 500 लोग इसके बाद फिल्टर होकर बचे SSB में पास हुए। इसके बाद इस फाइव में से जो टॉप 400 रहेंगे उन्हीं का सिर्फ सिलेक्शन हो, होने वाला है नेशनल डिफेंस एकेडमी खड़गवासला में। तो इसका प्रोसेस काफ़ी लंबा होता है, तो आप इस चैनल के माध्यम से इस प्रोसेस का कंप्लीट जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। सिमिलरली अगर हम बात करें दूसरे डाउट की कि SSB में कितने सेलेक्ट होंगे, आपका रिजल्ट तो आपको माल, मालूम हो गया कि 7000 से 8000 के बीच में आप, आपका रिजल्ट आएगा। सिमिलरली अगर हम बात करें कि SSB में कितने सिलेक्ट होंगे तो पिछले साल तो 500 का सिलेक्शन हुआ था, इस बार अनुमान लगा रहा है कि सिलेक्शन रेट उतना ही रहेगा, बिटवीन 500 टू 600 कैंडिडेट्स, 500 से 600 के बीच का जो, का जो एक नंबर है उतने सारे कैंडिडेट SSB में सिलेक्शन होंगे। अगर आपको पता करना है कि SSB क्या है तो उसके बारे में मैं अगली वीडियो लेकर आऊँगा। आप वीडियो के कमेंट में कमेंट कर सक-, सकते हैं कि आपको अगला वीडियो क्या चाहिए। सिमिलरली अगर हम बात करें कि NDA में TOTAL SEATS कितनी है, तो फिलहाल अभी के हिसाब से तो सीट्स 400 है NDA में, लेकिन ऐसा देखा जा रहा है कि आने वाले समय में सीट्स में वृद्धि होगी क्योंकि रिसेंटली में NDA में दो और स्क्वाड्रन को ऐड किया गया है। दो और स्क्वाड्रन का मतलब 60 प्लस 60, एक स्क्वाड्रन में 60 लोग, सो 60 प्लस 60 अराउंड 120 सीट्स तो ऐसे ही बढ़ेंगे। तो ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि जो अग-, अगला वैकेंसी आने, आने वाला है जो बॉयज़ और गर्ल्स दोनों के लिए होगा, और इस वैकेंसी का आएगा इस पर मैं ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूँ, आप वीडियो के प्लेलिस्ट पर जाके देख सक-, सकते हैं। जो अगला नोटिफिकेशन 22 नवंबर को आने, आने वाला है, जो आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले दिया जाएगा, उसमें अराउंड अनुमान लगाया जा रहा है कि अराउंड 500 वैकेंसी पर कैंडिडेट्स का सिलेक्शन होगा और 500 में से अनुमान ऐसा लगाया जा रहा है, और ये मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक मैं आपको बता रहा हूँ कि जो गर्ल्स के लिए है वो लगभग 100 टू 120 सीट्स गर्ल्स के लिए होने वाला है। 500 में से 500 में से जो गर्ल्स का जो सीट्स है वो अराउंड 120 होने वाला है। ये अभी, ये अभी ऑफिशियल न्यूज़ नहीं है, लेकिन जो यूपीएससी के जो ऑफिशियल्स हैं जिन्होंने मीडिया से बातचीत की है वो अनुमान लगा रहे हैं कि 120 सीट्स गर्ल्स के लिए आएगा और बाकी बॉयज़ के लिए रहेगा। सो, इसमें जो सिलेक्शन होगा ये मेरिट के बेसिस पे होगा, तो आपको इस चैनल के माध्यम से डिटेल जानकारी दी जाएगी। और एट लास्ट अगर, अगर हम बात करते हैं इसके रिजल्ट को लेकर, सो जो NDA 2 2021 का जो एग्ज़ाम हुआ था इसका एक्सपेक्टेड जो result date है वो लगभग फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर से ट्वेंटियथ ऑफ दिसंबर को बीच में आ, आ जाएगा। अगर स्थिति सही रही, if there is no cases increasing of COVID nineteen, it is believed that your result will come between fifteenth December to twentieth of December. Just around 4 to 5 days are remaining. Within that time your result will come and your notification for next NDA will come on 22nd of December. अगर, अगर हम बात करें कट ऑफ को लेकर तो जो आपका कट ऑफ जाने वाला है वो 350 प्लस ही होने वाला है। 350 टू 355 अगर आपका मार्क्स इतना आ रहा है तो you are on the safe zone, you will obviously clear the written examination. लेकिन जिन लोगों का मार्क्स 340 आ रहा है आप, आप, आप अपना लूज ना होप करें, क्योंकि आपका भी सिलेक्शन हो सकता है अगर, अगर कट ऑफ गिर जाए तो। लेकिन अनुमान लगाया जा रहा है कि कट ऑफ 350 होगा, बट 340 वा-, वाले भी अपना प्रिपरेशन जारी रखें, अप-, अपना जोश हाई रखें, मोराल हाई रखें, ताकि उनका सिलेक्शन श्योर शॉट हो जाए। So by this we are coming to the end of the video. अगर आपके पास कोई और डाउट है तो आप इस वीडियो के प्लेलिस्ट में जाके आप पहले उन डाउट को सोल्व कर सकें, उस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। फर्दर आपको कोई डाउट उठ रहा है तो आप वीडियो के कमेंट में कमेंट कर सकते हैं, मैं उस डाउट पे अगले वीडियो बनाऊंगा या फिर तुरंत इंस्टेंट में आपको रिप्लाई कर दूंगा। So thank you friends, this was the end of the video. Thank you friends, all of you, thank you, जय हिंद।